सो गाइस अभी हम नेक्स्ट काम करने वाले मॉडल के ऊपर, क्योंकि ऑलमोस्ट हमारा मॉडल के अंदर जो दिखाना है वो रेडी हो गया, ये चीज़ दिखानी है। लेकिन जो अफेक्ट और आई मीन जो दिखेगा वो कैसे दिखेगा जब तक आप मॉडल बनाओगे नहीं। तो पहले ये जो दिख रही है अपने को, ये पीछे जो अपना है राइट, ब्लर काइंड ऑफ, इसको बोलते हैं बैकड्रॉप, ठीक है। जनरली कैसा है, इस पर जब मैं क्लिक करूँगा कहीं भी स्क्रीन पे इसको छोड़ के, तो ये मॉडल बंद हो जाना चाहिए। दूसरा है क्लोज बटन, जिससे मॉडल बंद हो जाना चाहिए, ठीक है। और ये बैकड्रॉप और दूसरा अपना ये मॉडल कंपोनेंट जिसके अंदर ये कंटेंट दिख रही है, यानी कि ये मॉडल। तो बेसिकली ये दो अपने को चीज़ बनानी है, ये दो कंपोनेंट बनानी है। चाहे तो आप एक ही जगह बना सकते हो या फिर दो सेपरेट कंपोनेंट बना सकते हो, या फिर एक ही कंपोनेंट के अंदर, एक ही फाइल के अंदर दो कंपोनेंट भी बना सकते हैं, ठीक है। तो बैकड्रॉप हेल्प करता है ताकि आप स्क्रीन पे और कहीं क्लिक ना कर पाए, एक बार में एक ही चीज़ फोकस हो, और अगर कोई क्लिक करता है तो आप इसको बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले इसको, इन दोनों को, इन दोनों के ऊपर काम करते हैं, तो एक फ़ाइल बनानी पड़ेगी और उसके ऊपर हम काम करेंगे अभी, ठीक है। इसके बाद हम पहले नॉर्मल करके देखेंगे, उसके बाद हम यूज़ करने वाले React Portal, ठीक है। बेसिकली React Portal यूज़ क्यों करते हैं आपको पता है। बेसिकली आप कहीं भी कंटेंट लिखिए, लेकिन आप चाहते हो कि बेसिक वो कंटेंट का प्रोजेक्शन कहीं भी डॉम एलिमेंट, डॉम हायरार्की या डॉम ट्री के कहीं पे हो, तो आप वहाँ पे उसको पोर्ट्रे कर सकते हो या फिर वहाँ पे वो उसको आ, क्या बोलते हैं, दिखा सकते हो, ठीक है, यानी इंसर्ट कर सकते हो। चाहे कंटेंट आपका कहीं भी रहे, फाइल कहीं भी रहे, लेकिन हाँ React Portal की हेल्प से आप कहीं भी डॉम ट्री के अंदर किसी भी जगह पे आप, आप बेसिकली पोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा बात होगी, अब मैं बात करूँगा इसके ऊपर। तो बेसिकली मॉडल किसका पार्ट है, यूआई का पार्ट है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक फ़ाइल बना दूँगा जिसका नाम रहेगा मॉडल डॉट जे एस, और दूसरा एक फ़ाइल और बनाऊँगा जिसका नाम है मॉडल डॉट, यहाँ पे लिख लेता हूँ model dot module dot C S S, right. ये दो अपनी फ़ाइल बन गई जिसके अंदर हम लिखने वाले हैं मॉडल, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कॉन्स्ट, और यहाँ पे मैं पहले तो मुझे बनाना पड़ेगा बेसिकली मॉडल, ठीक है। और ये मॉडल जो है प्रॉप्स लेगा और रिटर्न करेगा, ठीक है। So R E T U R N return, कुछ रिटर्न करेगा, राइट। और मैं गलत जगह लिख रहा, सी एस एस में लिख रहा, आई एम रियली सॉरी, मुझे लिखना है मॉडल जेस में, ठीक है। मैंने कट करके यहाँ पेस्ट कर दिया। अब एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट कर दूंगा मॉडल, ठीक है। ये मेरा मॉडल है, अब जो आएगा यहाँ पे दिख जाएगी, राइट। तो बेसिकली यहाँ पे प्रॉप्स डॉट चिल्ड्रन यूज़ करूँगा, लेकिन हाँ अभी के लिए जो है मैं थोड़ा सिंपल यूज़ करना चाहता हूँ।
यानी कि बेसिकली मैं यहाँ पर डिव लिखूँगा और मैं इसके ऊपर मॉडल क्लास अटैच कर दूँगा और फिर प्रॉप्स तो चिल्ड्रन। नहीं तो हम एक काम कर सकते, हमें काम करते हैं, हमें पता है हमें पहले क्या चाहिए, बैकड्रॉप चाहिए। बैकड्रॉप मतलब बेसिकली कंपोनेंट बनाएंगे हम। बैकड्रॉप कंपोनेंट होगा जो प्रॉप्स लेगा और बैकड्रॉप का काम करेगा, यानी कि यहाँ भी हम रिटर्न कर देंगे कुछ, ठीक है। एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं, हम बेसिकली इसकी बात कर रहे हैं जो पीछे दिख रहा है ना ऐसे ब्लर और उसके बारे में, ठीक है। तो इसको एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हम कहीं और जगह यूज़ नहीं करने वाले, हम यहीं पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिटर्न एक मान लीजिए डिव है, ठीक है। इस डिव के अंदर हमें क्या चाहिए, कुछ भी नहीं, जो भी आएगा उसके आ, उसको हमें आ, क्या बोलते हैं, बस एक नॉर्मल सा हमारा ये रहना चाहिए एलिमेंट जो कि कंप्लीट चारों ओर ब्लर करती है, राइट। तो यानी कि इसको कोई C S S properties apply करके ऐसा हम कर सकते हैं। तो मैं क्लास नेम दे दूंगा, एग्जांपल के लिए मैंने इसका नाम दिया बैकड्रॉप। लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख रहे हैं right, model model dot module dot C S S के अंदर, तो इसको इंपोर्ट करेंगे। तो let's say मैं इस क्लास को इंपोर्ट मतलब इस फाइल को इंपोर्ट करूँगा क्लासेस के नाम से, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या नाम देने वाला हूँ, model dot module dot C S S class. अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मॉडल, ठीक है, डॉट सॉरी यहाँ पे मैं क्या करूँगा, क्लासेस, ठीक है, और इस पे जो मुझे देना है यहाँ पर, तो इस क्लासेस के ऊपर बेसिकली मैं बैकड्रॉप कॉल करूँगा क्योंकि ये बैकड्रॉप क्लास मैं यहाँ पे बनाऊँगा, ठीक है। तो ये मेरी बैकड्रॉप क्लास रहेगी, राइट। तो ये हो गया, और ये कुछ नहीं करेगा, बस इसका काम इतना ही है कि जो आप दोगे और ये यहाँ पे एक एलिमेंट रिटर्न करेगा जो कि वो पूरा इफेक्ट लेके आएगा। हम देखेंगे कैसे। साथ ही साथ आप चाहते हो कि जब ये क्लिक हो तो कुछ हो, राइट। तो क्योंकि हम अभी जस्ट बात किए थे कि जस्ट इस पे जैसे यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं, जैसे मैं ओपन करता हूँ, कहीं भी क्लिक करता हूँ तो बंद हो जाती है, राइट। तो यानी कि मैं इस ऑन क्लिक पे लिसन करना चाहता हूँ और प्रॉप्स, ठीक है, जो बाहर से पास होगी उसी को मैं कॉल कर दूँगा, तो ऑन क्लोज, ठीक है, करेक्ट। अब बैकड्रॉप यूज़ हो गया। अब मैं क्या करूँगा, एक हमें मॉडल ओवरले बनानी है, यानी कि बेसिकली मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये ये ओवरले, राइट। तो यानी कि ये चीज़ जो ये दिख रही है ना वाइट, तो ये कंटेंट एरिया बनाना अपने को। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कॉन्स्ट, राइट, यहाँ पे लिखूँगा मॉडल ओवरले, कैसे ले ओवरले, राइट, सॉरी मजाक कर रहा था। और ये भी सेम काम करेगा, ये भी रिटर्न करेगा, इसको भी एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम यहीं पे यूज़ करने वाले हैं। आप चाहे तो सेपरेट बना सकते थे, ठीक है। तो let's say मैं यूज़ कर रहा डिव, और इस डिव के अंदर क्या रहेगा, बेसिकली एक क्लास नेम अटैच कर देते हैं, ठीक है। और इस क्लास का मॉडल ही नाम देंगे हम, तो मॉडल यहाँ पे हम मॉडल बनाएंगे, राइट। सो डॉट मॉडल बना देंगे, इसकी लिखने वाले प्रॉपर्टीज़ सी एस एस की, लेकिन अभी के लिए जो है अभी कंटेंट ये लिख लेते हैं, H T M L, sorry J S X part लिख लेते हैं ताकि स्ट्रक्चर समझ में आए। और इसके अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, इसके अंदर एक डिव होगी और इसके अंदर मैं जो भी आएगा उसको दिखाना चाहता हूँ, यानी कि जो भी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग मॉडल ओवरले के अंदर आएंगी वो यहाँ पे दिखेंगे। सॉरी आई मीन जो भी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होगा मॉडल ओवरले को यूज़ करके उसके अंदर जो भी आप लिखेंगे यहाँ पे दिखेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, प्रॉप्स डॉट चिल्ड्रेन, राइट। अब इसके ऊपर भी क्लास देनी पड़ेगी कुछ, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या दूंगा, मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ लेट्स से कंटेंट, क्योंकि ये बेसिकली अपना मॉडल हो गया, राइट। तो ये कंप्लीट मॉडल है और इसके अंदर ये जो दिख रही है कंटेंट, ये सारे कंटेंट है, राइट, ये जो भी है तो यहाँ पे मेरी दिखनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे जो ये कर रहा था, एक काम करूँगा, यहाँ पे मैं दे दूँगा क्लासेस डॉट कंटेंट, ठीक है। इसके ऊपर भी हम सी एस एस लिखने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डॉट कंटेंट, ओके करेक्ट। अब यहाँ तक हो गया, यहाँ तक समझ में आ गई। अब अगर एक काम करें, अगर इसको एक्शन में देखना है तो हम एक काम कर सकते, इसको यहाँ पे ग्रुप कर सकते। कैसे, पहले एक पेरेंट नोड होना चाहिए जो कि मैं यहाँ फ्रेगमेंट यूज़ करूँगा, ठीक है। ऑलरेडी फ्रेगमेंट इंपोर्ट हो जाएगी जब आप ऐसे लिखोगे तो रिएक्ट से, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करूँगा, बैकड्रॉप और मॉडल ओवरले, ये दोनों चीज़ चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बैकड्रॉप और मॉडल ओवरले, राइट, ये चीज़। तो क्योंकि मैंने एक्सपोर्ट नहीं किया इसलिए, क्योंकि हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ना। अब बैकड्रॉप को कुछ चाहिए, हाँ चाहिए, प्रॉप्स चाहिए ऑन क्लोज, तो ये लेट्स से मैं यहाँ पे पास कर दूंगा प्रॉप्स, ठीक है, dot sorry I mean to say यहाँ पे मैं पास करूँगा ऑन क्लोज। और ये भी, अब यहाँ पे मैं कुछ मेथड नहीं बनाना चाहता, राइट। मैं चाहता हूँ कि ये बाहर से जो पास कर रहा है वही इसको बंद करे, क्योंकि अपने यहाँ पे क्लोज बटन होगा नहीं, राइट। यानी क्लोज बटन बाहर से आने वाली है, क्लोज बटन बाहर ही, मतलब यहाँ पे कहीं भी नहीं रहेगी, राइट। तो ये जो यूज़ करेगा वही पास करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे भी लिख लेता हूँ ऑन क्लोज, ठीक है। बेसिकली मैं ये बोल रहा हूँ कि जो इसको यूज़ करेगा वही पास करेगा ऑन क्लोज प्रॉप्स इस पर, तो ये हमें मिल जाएगी। और यही चीज़ मैं फॉरवर्ड कर दे रहा हूँ इसको, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि ऑन क्लिक में props dot on close use कर रहा हूँ, क्योंकि बैकड्रॉप के ऊपर ऑन क्लोज पास हुआ एज ए प्रॉप्स, यहाँ पास किए, इसलिए हम यहाँ पे कॉल कर पा रहे हैं, राइट। यहाँ क्लियर है ये चीज़ जो दिख रही है, राइट। सो बेसिकली ये काम करने का तरीका सिंपल है। ये मैं जो पास, जो भी प्रॉप्स बैकड्रॉप के ऊपर पास होगा यहाँ पे लिखा जाएगा और यहाँ पे मैं पास कर रहा हूँ, ये प्रॉप्स है, है ना। और ये जो दिख रही है ये मॉडल को मिलेगी बाहर से, है ना।
कहने का मतलब ये कि ये हमारा बैकड्रॉप है, राइट। अगर मैं बात करूँ ये अपना पूरा कंप्लीट बैकड्रॉप है तो, और यहाँ पे मैं क्लोज़ करूँगा तो ये बैकड्रॉप बंद हो जाना चाहिए, मतलब बेसिकली सॉरी अगर मैं क्लोज़ करूँ तो क्लोज़ हो जाना चाहिए मॉडल, और अगर मैं बैकड्रॉप पे कहीं क्लिक करूँ तो ये भी बंद हो जाना चाहिए मॉडल, राइट। तो कहीं ना कहीं इन दोनों को कनेक्ट कर रहे हैं। तो यही चीज़ मैंने किया, जो भी मॉडल यूज़ करेगा इसको पास करेगा बाहर से। अभी के लिए अगर मैं ट्राई करूँ यहाँ पे इंपोर्ट करके तो ये काम करेगा, लेकिन उससे पहले मैं सी एस एस लिखनी पड़ेगी। तो लेट्स से मैं ऐप जे एस में जाता हूँ और एक कार्ट है, मुझे कहाँ यूज़ करना है, कार्ट के अंदर, राइट। सो ये कार्ड है और मैं ढूंढ रहा हूँ कार्ट, ये कार्ट है और बेसिकली यहाँ जो मैं यूज़ करना चाहता हूँ मॉडल, राइट, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे जो पूरी कार्ट दिख रही है, राइट, जो भी आइटम्स आप परचेस करने वाले हो, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इंपोर्ट करूँगा। तो लेट्स से मैं मॉडल इंपोर्ट करता हूँ, import model from U I model, right. अब मैं यहाँ पे क्या कर दूँगा, इसको लिख दूँगा मॉडल, और यहाँ पे भी अपने आप ऑटोमेटिक हो जाएगी, ठीक है। अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो ये कैसी दिखेगी, रिफ्रेश, ये सही नहीं दिख रहा, राइट, कुछ भी दिख ही नहीं रहा। क्यों? क्योंकि इसका रीज़न ये है कि जो मॉडल के अंदर आ रहा है वो हम कहाँ दिखा रहे हैं। अगर मैं मॉडल के अंदर जाऊँ तो ये है प्रॉप्स और ये है मॉडल ओवरले। मेरा कहने का मतलब ये है कि मॉडल ओवरले को भी प्रॉप्स चाहिए, जो कि यहाँ पे प्रॉप्स डॉट चिल्ड्रन आएगा, यानी कि मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, इसके बीच में लिखनी पड़ेगी, मॉडल ओवरले के अंदर कंटेंट लिखना पड़ेगा कुछ। मॉडल ओवरले इसके अंदर जो मैं लिखूंगा वो मुझे दिखेगा, क्योंकि यही जो भी इसके अंदर आप लिखोगे ये मॉडल ओवरले का चिल्ड्रन रहेगा, राइट, ये चीज़। तो यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रॉप्स, ठीक है, और यहाँ पे मुझे कैसे मिलेगा ये चीज़, ये मिलेगा प्रॉप्स से, यानी कि अब मॉडल जो इसको रैप कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आप कार्ड देख रहे हैं ना, ये जो मॉडल के ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के बीच में ये चीज़ है, यानी कि चिल्ड्रन है, राइट, मॉडल का। तो अब मैं मॉडल के अंदर जाऊंगा और मुझे पता है कि मॉडल का जो चिल्ड्रन है, यानी कि जो उसके बीच में लिखा है, वो कहाँ अवेलेबल होगा, प्रॉप्स के ऊपर तो चिल्ड्रन में। अब जब मैं ऐसा लिखूंगा तो क्या होगा, रिफ्रेश, तो ये चीज़ दिखना शुरू हो जाएगा, लेकिन ये अच्छा नहीं दिख रहा है क्योंकि मॉडल का सी एस एस हमें ऐड करना पड़ेगा। तो लेट्स से मॉडल का सी एस एस ऐड करते हैं, तो पहले हमें बैकड्रॉप का लिखना पड़ेगा। तो पोजीशन मैं फिक्स चाहता हूँ, टॉप ज़ीरो, ठीक है, लेफ्ट ज़ीरो चाहिए मुझे, विथ हंड्रेड परसेंट कंप्लीट स्क्रीन पे चाहिए, हाइट बेस का कंप्लीट हंड्रेड वी एच, जहाँ तक नीचे स्क्रीन जाए वहाँ तक, ठीक है। जेड इंडेक्स मेरा ट्वेंटी रहना चाहिए, इनहेरिट नहीं। उसके बाद मैं दूंगा बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड कलर मैं दूँगा आर जी बी ए और इसके अंदर मैं दूँगा ज़ीरो, पूरा ब्लैक चाहिए right, zero comma zero comma और हल्का सा ब्लैक का शेड चाहिए मुझे, तो ज़ीरो डॉट सेवन फाइव, ठीक है, ऐसा कुछ मुझे देखने को मिलेगा। सो बेसिकली मैंने क्या दिया, आर जी बी ए, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अगर मैं अभी देखूँगा तो ये ब्लैक हो गया, राइट, ये ओवर इसको बोलते हैं बेसिकली, हम यही देख रहे थे राइट, ये जो बैकड्रॉप है, तो काम करना शुरू कर दिया। अब मैं आगे लिखता हूँ मॉडल के बारे में। तो मॉडल का भी पोजीशन फिक्स चाहिए, ठीक है, चाहे कितना भी स्क्रॉल करो मॉडल वही दिखे, मॉडल स्क्रॉल नहीं होना चाहिए। ऊपर से मुझे चाहिए इतना डिस्टेंस टॉप से, लेफ़्ट से चाहिए फाइव परसेंट, ठीक है, और विथ चाहिए नाइन्टी परसेंट, बैकग्राउंड कलर चाहिए ट्रिपल एफ या वाइट, और पैडिंग वन आर ई एम, ठीक है, border radius fourteen pixel, box shadow भी दे देते हैं zero two pixel eight pixel R G B A, यहाँ पे भी मैं सेम दे दूँगा, बस twenty five percent, twenty five कर दूँगा। ब्लैक ही चाहिए वैसे, लेकिन ऑलरेडी कंटेंट हमारा वाइट है, आपको पता है जो लिस्ट हम यूज़ कर रहे हैं थर्टी, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अगर अभी आप मेरा स्क्रीन देखेंगे तो आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है, लेकिन इतना बड़ा नहीं चाहिए, ये छोटे स्क्रीन पे पूरा बड़ा है चलेगा। तो मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, जब बड़ा स्क्रीन हो तो उसका मीडिया क्वेरी लिख कर इसकी साइज़ को हम थोड़ा छोटा कर देते हैं। यानी कि मैं कह रहा कि स्क्रीन को, जो भी आपके पास स्क्रीन है, ठीक है, उसका अगर मिनिमम विड्थ इतना है या इससे ऊपर है, ठीक है, यानी कि बेसिकली सेवन सिक्सटी एट पिक्सल है, यानी डेस्कटॉप पे आप हो, तो इसके अंदर जो मॉडल है वो मेरा क्या होना चाहिए, विथ मेरा फिफ्टी आर ई एम या फोर्टी दे देता हूँ, ठीक है। लेफ़्ट से मैं थोड़ा कम करूँगा, सो कैल्क या बेसिकली फंक्शन के अंदर आपको लिखना पड़ता है कितना विथ चाहिए, और ये डायनेमिकली कैलकुलेशन होगा, तो फिफ्टी परसेंट और ये माइनस में कर रहा ट्वेंटी आर ई एम पिक्सल, ठीक है। अब अगर मैं देखूं तो मुझे इतना छोटा दिखेगा जो कि अच्छा खासा दिख रहा है, यानी कि मेरा काम हो चुका मॉडल का, ठीक है। लेकिन मुझे मॉडल ऐसे यूज़ नहीं करना था, चलो ठीक है, यहाँ पे कार्ट में काम कर रहा है, लेकिन बेसिकली मुझे React Portal यूज़ करना था, ठीक है। React Portal यूज़ कैसे करते हैं ये भी हम देखने वाले। सबसे पहले तो हम जहाँ पे कंटेंट दिखाना चाहते हैं मॉडल को, यहाँ पे, ठीक है, पब्लिक के अंदर index dot H T M L में गया और मैं रूट से जस्ट ऊपर, ठीक है, क्योंकि बेसिकली ये जो बॉक्स दिख रही है अपने एप्लीकेशन के लेवल पे दिख रही है, राइट, मतलब एक, अ, ऐसा नहीं कि लाइक आप देख रहे हो जैसे बाकी चीज़ है कि ये ब्लैक के नीचे है या फिर इसके जस्ट समरी के नीचे लिस्ट है, एग्जैक्टली इसका जो पोजीशन है स्क्रीन के ऊपर है, इसलिए मैं इसको बाहर रखना चाह रहा हूँ, ठीक है, हायरार्की में।
जो जहाँ पे चीज़ें दिख रही है वहाँ पे अच्छी दिखती, मतलब वहाँ पे लिख देनी चाहिए ताकि एग्जैक्टली पता चले कि अच्छा ये इसका पार्ट नहीं है। ओवर ले, या फिर मैं दूंगा मॉडल हाइफन ओवरले, ठीक है, लेस, ये सही नाम है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इस यहाँ पे अब मेरी मॉडल अपीयर होगी, राइट। अभी कहाँ पे अपीयर हो रहा है, अभी कहाँ पे मॉडल दिख तो स्क्रीन पे रहा है यहाँ पे, लेकिन बेसिकली मैं प्रोजेक्ट कहीं पे नहीं कर रहा, यहाँ पे ही दिख रहा, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि लिखा यहाँ पे, लेकिन इसको दिखाओ यहाँ पे, मतलब डॉम में यहाँ पे दिखे, है ना। ये चीज़ डॉम में जो अभी अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पे दिखेगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस यहाँ पे दिखे, यहाँ पे आए, ठीक है। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं इसको रिजर्व कर लिया प्लेस जहाँ पे जैसे अपना पूरा एप्लीकेशन यहाँ पे लोड हो रहा है, राइट। इसके अंदर अगर आप देखोगे तो ये पूरी एप्लीकेशन अपनी कंप्लीट ये तो, और मेरा चाहता हूँ मॉडल यहाँ पे आए, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्टली सेम हायरार्की में है, तो मैं इसको यूज़ करूँगा। अब मॉडल के अंदर आया तो अब आपने React Portal के बारे में पढ़ाई करी है, राइट, रिएक्ट डॉट पोर्टल्स या पोर्टल्स के बारे में, तो उसको यूज़ कैसे करते हैं हम देखने वाले हैं। अब सिंपल सा है, ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगानी है, ऑलरेडी हमने प्रैक्टिस किया है तो, तो पहले यहाँ पे जाएंगे, जस्ट इसके नीचे हमें वो प्लेस चाहिए जहाँ पे मॉडल दिखाना चाहते हैं, ठीक है। ऐसे मॉडल स्क्रीन भी दिखाना चाहते हैं, लेकिन डॉम मतलब बेसिकली डॉम ट्री में कहाँ पे अपीयर होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसका नाम दे रहा हूँ पोर्टल एलिमेंट, ठीक है, या ठीक है, ये चीज़ पोर्टल एलिमेंट है। और मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ document dot get element by I D, और एग्जैक्टली मैं इसका, इसको एक्सेस करूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पे कंटेंट इंसर्ट करना है। तो मैंने कॉपी किया, पेस्ट किया, यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ मॉडल पोर्टल एलिमेंट, ठीक है। अब ये हो गया। अब मुझे क्या करना है, सिंपली इसको कमेंट आउट करना है, क्योंकि अब मैं ऐसे यूज़ नहीं करने वाला, राइट, क्योंकि यहाँ का यहाँ मुझे नहीं दिखाना है, ठीक है। दिखे स्क्रीन पे, लेकिन डॉम ट्री में चाहिए, वहाँ पे index dot H T M L के जस्ट रूट के ऊपर चाहिए जो मेरा एप्लीकेशन लोड हो रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा रिएक्ट, क्योंकि रिएक्ट पोर्टल के ऊपर ही है। तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट रिएक्ट कर देता हूँ, कॉमा जो भी ये है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कॉप इसको कमेंट कर दिया। अब फ्रेगमेंट अभी भी हम यूज़ करेंगे, इसमें नो डाउट। यहाँ पे मुझे क्या करना है, रिएक्ट डॉम चाहिए, ठीक है। तो रिएक्ट डॉम जो है इसके ऊपर हमारा पोर्टल है, क्रिएट पोर्टल, ठीक है। एक मेथड है जिससे पोर्टल, जिससे बेसिकली प्लेस होल्डर क्रिएट होता है, ऐसा कुछ। तो मैं इंपोर्ट करूँगा, इंपोर्ट रिएक्ट डॉम, ठीक है। और ये कहाँ से आएगा, रिएक्ट डॉम से आएगा, ठीक है।
ऐसा कुछ आएगा और बेसिकली ये डिफ़ॉल्ट है। नेम टाइप नेम्ड इंपोर्ट करने नहीं करना यहाँ पे, बेसिकली वहाँ पे नेम्ड एक्सपोर्ट किया है। अब मैं यहाँ पे क्या यूज़ करूँगा, रिएक्ट डॉम, ठीक है, डॉट क्रिएट पोर्टल। इससे क्या, ये मेथड से बेसिकली पोर्टल क्रिएट होती है जो पूछता है कि ठीक है किसके लिए करना है, तो आपको यहाँ पे देना पड़ता है किसके लिए करना है। तो मैं बोलूँगा भाई जो करना है वो मेरा बैकड्रॉप है, ठीक है, इसके लिए करो, ठीक है, क्योंकि मैं दोनों चीज़ें यहाँ दिखाना चाहता हूँ। ये अभी ये जो ब्लर जो दिख रही है और प्लस एक जो मॉडल जहाँ पे दिख रही है कंटेंट जिसमें बैकड्रॉप, तो मैंने बता दिया कि बेसिकली ये बैकड्रॉप है और इसके ऊपर जो भी प्रॉपर्टीज़ प्रॉप्स पास करना चाहते हो कर सकते हो। यहाँ पे मैं ऑन क्लोज जो चीज़ मैं यहाँ पास कर रहा हूँ ये चीज़ कॉपी कर सकता हूँ, एग्जैक्टली काम करेगा, कुछ इशू नहीं है, ठीक है। और उसके बाद ये जो है मुझे बताना पड़ता है कि ठीक है ये हो गया कंपोनेंट, और उसके बाद कि कहाँ पे पोर्ट्रे करना है, तो मैं बोला पोर्टल मॉडल पोर्टल एलिमेंट में दिखाओ इसको, ठीक है। सेम मैं क्या करूँगा नीचे वाले के लिए भी, मतलब मॉडल के लिए भी, ये चीज़ मॉडल ओवरले के लिए भी, तो react DOM dot create portal और इसके अंदर मैं क्या यूज़ करूँगा, मॉडल ओवरले, राइट, जो मैंने यहाँ पे लिखा है और जैसा लिखा है वैसे यहाँ पे लिख दूँगा, ये जैसे यूज़ कर रहे थे मॉडल ओवरले मैं कॉपी करूँगा, ठीक है, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ लिखने के से। और मैं इसको कहाँ दिखाना चाहता हूँ, मैं यहाँ दिखाना चाहता हूँ सेम जगह पे जाओ, मैं रिजर्व, रिजर्व जो मैंने प्लेस किया है ये, राइट, मॉडल ओवरलेस जिसको मैं गेट कर रहा हूँ, यानी कि मैंने इस प्लेस को रिजर्व किया है दोनों चीज़ दिखाने के लिए एक ही में, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया और मैंने एक्सपोर्ट कर दिया। अगर मैं अभी रिफ़्रेश करूँ तो आप देखिए अभी भी काम कर रहा है, लेकिन अब जो चीज़ दिख रही है ना डॉम में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मॉडल ओवरले है, ये रूट है। अगर मैं इसको डिलीट कर दूंगा यहाँ से तो चला जाएगा, यानी कि यहाँ पे ही अपनी कंटेंट आ गई है, राइट। ये जो भी हमने लिखा कहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया। देखने में हम यहाँ पे लिखे, राइट, इसी एसआरसी के अंदर यूआई सब एक ही हायरार्की में है, लेकिन लिखने के लिए यहाँ लिखे, लेकिन फाइनली जब कंपाइलेशन होने के बाद जब रिएक्ट क्या करता है इसको, जब भी पूरा चीज़ मॉडल बंडल बंडल अप करने के बाद जो भी चीज़ें यहाँ पे एक्सपोर्ट कर देता है, यानी यहाँ पे पोर्ट कर देता है, ठीक है। अब ये जो चीज़ है यहाँ पे आ गई है। तो ये हमारा था रिएक्ट पोर्टल जो कि एग्जैक्टली सही काम कर रहा है। अब क्योंकि हमने चेक करने के लिए इसको यूज़ किया था, अब हम इस पर भी काम करेंगे। दूसरी बात, अब यहाँ से हम ये हटा भी सकते हैं जो हम पहले यूज़ कर रहे थे, ये प्रीवियस था और हमने रिएक्ट पोर्टल यूज़ करने के बाद कुछ ऐसा किया, तो बेसिकली इस मेथड से हम ये काम कर पा रहे हैं। और बाकी ये जो चेन है, यानी कि जो बाहर से आ रही है मॉडल को, वही चीज़ हम फॉरवर्ड कर दे रहे हैं बैकड्रॉप को और मॉडल ओवरले को, राइट। जैसे कि ऑन क्लोज आ रही है या जो चिल्ड्रन आ रही है, राइट। तो एग्जैक्टली ईजी है, राइट। अब आगे देखते हैं कि इस पे काम करना है।